एमें उत्रार्थ के प्रिय चात्रों धन्या लोक धनी से धन्त का एक महनी उक्रन्त है आचारी आनंद वर्धन ने इसकी रचना की थी उन्होंने धनी की जब प्रतिश्ठापना की तो उस समय उनके विरोधी आचारी भी मुझूद थे उन्होंने धनी का खंडन किया तो तीन प्रकार के वे आचारी थे जो विरोधी आचारी थे एक तो अभावादी थे दूसरे भाक्तवाद थे और तीसरे अलक्षणीतावादी थे अभावादियों ने वाच्यार्थ से भिन्न जो धनी है उसके अस्तित्तु को स्विकार करने से सर्वता मना कर रखा है उन्होंने इसके अस्तित्तु को स्विकार नहीं किया आचारी आनंद वर्धन ने सर्व प्रतं उनीका खंडन करते वे धुनी की प्रतिश्ठापना की है इस प्रकार्ण को आगे बढ़ाते वे वे कहरे हैं एवं वाच्य व्यत्रेकन व्यंग्यार्थ स्यसद्भावं प्रतिपाद्य प्रकृते उप्योज यन्ना हर्थात इस प्रकार वाच्यार्थ से अतरिक्त व्यंग्यार्थ के अस्तित्व और प्राधन्य का प्रतिपादन करके प्रकृत में उसका उप्योग करते वे कहते हैं क्या कहते हैं? अर्थात जहां अर्थ अपने को अपने अर्थ को गुनिभूत करके उस प्रतीमान अर्थ को विव्यक्त करते हैं वह कव्य विशेश विद्वान द्वारा द्वनी कहा जाता है। जहां अर्थ यानि वाच्य विशेश या शब्द यानि वाचक विशेश उस प्रतीमान अर्थ को अभिव्यक्त करते हैं वह कव्य विशेश द्वनी कहलाता है। इस प्रकार से जो वाच्य वाचक हैं अर्थात वाच्यार्थ और वाचक शब्द अविधाबृति के द्वारा वाचक शब्द वाच्य अर्थ को कहता है। लेकिन वाचक शब्द स्वईम को तथा अपने अर्थ को गूनी करित करके जिसके लिए कव्य में शब्द समर्पित कर देता है। ऐसा जोका भी होता है जहां पर प्रतीमान अर्थ की या ध्वनी की प्रधानता होती है उसे हम ध्वनी का भी कहते हैं। यत अप्य उक्तम् प्रसिद्धाप प्रस्थानातिक Yes क्रमिनुमार्गस्य का व्यहाने द्वनिर् नास्तिती तदप्य उक्तम् यतो लक्षन-कृताम एव अर्थात इस द्वनी के लक्षण से ये दिखाया गया है कि वाच्य अर्थ और वाचक शब्द को चारुता के हेतु उपमा आधी तता अनुप्राशाद्य अलंकारों से द्वनी का विशय भिन्न है जो भी कहा गया है कि प्रसिद्ध प्रस्थान अर्थात शब्दार्थ शरीरम का व्यम वाले मार्ग का अधिक्रमन करने वाला मार्ग का व्यत्य से रहित होता है हता द्वनी नहीं है वे भी ठीक नहीं है क्योंकि द्वनी का मार्ग केवल लक्षन करने वालों के लिए प्रसिद्ध नहीं है अभी तो लक्ष की परिक्षा करने पर वही द्वनी सेहरदय जनों के इरदय को आलादित करने वाला काव्य तत्तों सिद्ध होता है उससे दूस यहां प्राचारी आनंद वर्धन ने अपने वृत्ति में और मूल कारिका में कुछ सब्दों का प्रयोग किया है। उन्हें समझ लेना चाहिए। ध्वनेर विशया है यानि ध्वनी का विशया है। ध्वनेहे विशया है ये दो शब्द हैं या संदी हो रही है। यानि विशयशेन सिनोती बद्धनाती इस्वा संबद्ने नम पदार्थमिती विशया है। अपने संबंद के पदार्थ को बांध देता है, सीमित कर देता है। प्रस्तुत में द्वने का भी अपनी सीमा से बाहर सद्भाव नहीं है। हरथाथ वह सीमा से बनावा है, अथा ध्वनी को उकमा आधी के अंतरकत नहीं लाया जा सकता। उकमा आधी वाच्य और वाचक की चारुता के हेतो हैं, किन्तु ध्वनी का प्रान व्यंग व्यंचक भाव है। और यहां ये श्वयम चारुता की ब्रतीती है। चित्र मेवा, चित्र काव्य ही है, गेंग्यार से रहित अलंकार मात्र की सोभा से युक्त जो काव्य होता है, उस काव्य को चित्र काव्य कहा गया है, यह दो प्रकार का होता है, अर्था लंकारों से युक्त अर्थचित्र और शब्दा लंकारों से युक्त अर्थचित्र, प्रधान गुन भावा भ्याक। कि साथ जुट्रा, लोकाते ह ladozeitig चजब०्यायर्ण नोग। व्यवस्था पितम तच्छ किंचे शबद चित्रम वच्य चित्रम अदः परण। इस प्रकार से शबद चित्र और आर्थ चित्र के विषय में स्वेंध्धुनीकार ने तृती उद्योत में इसको सपस्ट किया है। इसका यहां पर संकेत मात्र किया गया है। हजारी कहते हैं कि जो भी कहा गया है कमनी इता का अतिक कर्मण नाक करने वाले उस धनी का उक्त अलंकारादी के प्रकारों में अंतरभाव हो जाता है वह भी ठीक नहीं है। क्योंकि क्यों वाच्य और वाचक भाव पर आश्रित रहने वाले अलंकारादी के मारग में व्यंग और व्यंजक भाव का आश्रेण करके व्यवस्तित रहने वाले धनी का अंतरभाव कैसी हो जकता है। आगे प्रदिपादन किया जाएगा कि वाच्य और वाचक के चारुत्य हेतु अलंकारादी उस ध्वनी के अंग भूत है और वह ध्वनी तो अंगी रूप ही होता है अर्थात ध्वनी प्रधान है वह अंगी है और अलंकारादी जो है वे तो अंग मात्र होते हैं क्योंकि वे उसके लिए ही है उस द्वनी का प्राकट्य करने के लिए उस द्वनी को अभिव्यन्जित करने के लिए वास्तमी इन अलंकारों आदि का प्रयोग होता है उसकी सोबा बढ़ाने वाले ये तत्व हैं यहां पर यद्यप्य अयुक्तम यदि हपियुक्तम ऐसा कहा है यहां की पंक्तियों में ग्रंदकार ने उस मत का खंडन किया है जिसके अनुसार द्वनी का समावेश अलंकारादि में किया जाता है भाव यह है कि जब अलंकार बाच्य बाचक भाव पर निर्वर करता है तब व्यंग व्यंचक भाव पर निर्वर करने वारी द्वणि उस अलंकार के अंतर भूत कैसे हो सकती है फिर अलंकारत ध्वनी के अंग है और ध्वनी उनकी अंगी है तब अंग में अंगी का अंतरभाव कैसे होगा फिर आगे कहते हैं एक किसी अन्य व्यक्ति का श्लोक है उसको दृत करते विए कहते हैं परिकरश्चात्र श्लोक है व्यंग्य व्यंजक संबंध निवंधन तया ध्वनेहे वाच्य वाचक चारुत्वा हेत्वंत पातिता कुता ध्वनेहे व्यंग्य व्यंजक संबंध निवंधन तया वाच्य वाचक वाच्य वाचक चारुत्व हेत्वन्त है पातिता कुदाश्यात इस समवन्द में एक परिकर्श लोग है जिसको यहां पर उद्रित किया गया है जिसका आर्थ है कि ध्वनी के व्यन्ग व्यन्जक भाव के समब्द से निवद्ध होने के कारण वाच्य और वाचक के चारुत्व के हेत्वों यानि अलंकार आधिकों में उसका अंतरभाव कैसे हो सकता है या परिकर्श लोग ऐसा कहा गया है तो परिकर्श का मतलब क्या होता है कारिका में नहीं पड़े गए या नहीं कहेगे अधिकर्थ का प्रक्षेप करने के लिए जो स्लोग होता है उसे परिकर्श लोग कहते है तो इसके माध्यम से या बताया गया है कि अलंकारों का ध्वनी में अंतरभाव हो सकता है क्योंकि ध्वनी अंगी है और अलंकार आधी जो है वे अंग है आगी फिर कहरें हर्थो गुनिक्रितात्मा गुनिक्रिताविधेयह शब्दोवा यत्रार्थांतरम अभिव्यनक्ति सद्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध वह द्वनी का विशय ना हो, किन्तु जहां प्रतीती है, चैसे समासोक्ति, आक्षेप, अनुक्त निमित्थ, विशेशोक्ति, परियायोक्त, अपन्नुति, दीपक, संकर अलंकार, आधी जो हैं, उनमें वां द्वनी का अंतरबाव हो जाएगा, इस संका का निराकन करने के लिए, द्वनी के लक्षन में कहा है, उपसरजनी कृतस्वार्थवूर, अर्थात, जहां अर्थ स्वेम को गुणी भूत करके, या शब्द अपने अर्थ को गुणी भूत करके, दूसरे अर्थ, प्रतीमान को अविव्यक्त करता है, वैं द्वनी है इसलिए उन अलंकारों में उस द्वनी का अंतरभाव कैसे हो सकता है क्योंकि व्यंग यर्थ की प्रदानता में ही द्वनी होती है और यह समासोक्तियादी में नहीं है इस प्रकार से यहां पर जो अलंकार वादी हैं अभाव वादी हैं जो यह कहना चाहते हैं कि जो अलंकार आदी हैं उनमें ही ध्वनी का अंतरभाव हो जाएगा उसको प्रिथक मानने की आविशक्ता नहीं है उसका खंडन करते हैं यहां पर प्रतिपादित किया गया है कि वास्तों में ध्वनी मे अलंकार आदी का अंतरभाव तो हो सकता है लेकिन अलंकार आदी में ध्वनी का अंतरभाव नहीं हो सकता क्योंकि ध्वनी काव्य के अंदर प्रधाम तत्त होता है उसकी सिद्धी के लिए ही अलंकार आदी का प्रयोग होता है इस प्रकार से हमने यहां पर जो धनी का व्य है उसमें व्यंग्य यानि प्रदीमानार्थ यानि जो धनी है उसकी ही प्रदानता होती है और उसकी जब प्रदानता होती है तो वह अंगी होता है प्रदान होता है वह प्रदान होता है या अंगी होता है तो बाकी सब अलंकारादी जो तत्म हैं वे सब अंग होकर के वहां पर स्थित रहते हैं इसलिए अंग जो है उनमें अंगी का कभी भी अंतरभाव नहीं हो जकत अंगी में ही अंगों का अंत्रभाव होता है यह बात यहांपर आजारी कहना चाहते हैं अस्तू आज हम इतना ही यह आपर स्पष्ट करेंगे आगे की जो समाशोक त्यादि में जो धनी की प्रतित्यादी होती है कैसी होती है वहां ध्वनी का अंतरभाव हो जकता है या नहीं हो जकता है इस प्रकार की बातों को स्पष्ट करने के लिए हम कल उनहां उन उदार्नों को लेकर के उपस्थित होंगे तक तक जैतु भारतम जैतु संस्कृतम